हाय फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ रेस्टोरेंट स्टाइल डाब पनीर की रेसिपी, जो कि बहुत ही यम्मी है और ये pure veg recipe भी है। तो ये मज़ेदार रेसिपी को बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए, आइए जान लेते हैं। तो डाब पनीर को बनाने के लिए सबसे पहले डाब तो हमें चाहिए ही, इसके अलावा हम बना लेंगे एक मसाला। तो मसाला में सबसे पहले एक चम्मच काला सरसों, एक चम्मच सफ़ेद सरसों, फिर पाँच छः काजू और दो बड़े चम्मच ग्रेटेड कोकोनट। इसके साथ हम लेंगे दो बड़े चम्मच खट्टा दही और साथ में लेंगे कोकोनट का मिल्क। यहाँ पे कोकोनट को ग्रेट करके पानी ऐड करके मिल्क को रेडी कर लिए हैं। अब इसमें जाएगा दो चम्मच अमूल का मिल्क पाउडर, स्वाद अनुसार नमक जाएगा और ऐड कर देंगे आधा छोटे चम्मच चीनी। अब हम लेंगे कोकोनट का पानी। तो यहाँ पे तीन चार चम्मच कोकोनट का पानी यूज करेंगे ताकि ये जो पेस्ट है मसाला का ये अच्छी तरह से हमारा बन के रेडी हो जाए। तो चलिए पेस्ट को रेडी कर लेते हैं। लेकिन हाँ, पेस्ट को थोड़ा सा हम घुमा लिए हैं, उसके बाद हम यहाँ पे हरी मिर्च ऐड करना भूल गए थे, तो यहाँ पे हरी मिर्च को भी ऐड करके फिर से एक बार चला लिए हैं और ये हमारा बहुत ही स्मूथ सा टेस्टी टेस्टी मसाला बन के रेडी। तो चलिए इसे हम साइड में रख देते हैं, आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। यहाँ पे हम लिए हैं 200 ग्राम पनीर। पनीर में ये जो मसाला हम रेडी करके रखे हैं, ये मसाला सारा मसाला पनीर में ऐड कर देंगे और साथ में इसमें देंगे आधा छोटी चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर। इससे इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आएगा। और हाँ, यहाँ पे कोकोनट का पानी फिर से हम ऐड करेंगे, तो तीन चार चम्मच कोकोनट का पानी फिर से हम इसमें ऐड कर दिए हैं। तो चलिए अब इसमें हम अच्छी तरह से एक स्पून की मदद से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड, ये जो रेसिपी है ये सफ़ेद कलर का ही होगा, हल्दी का यूज नहीं करेंगे। तो चलिए अच्छी तरह से ये मिक्स करने के बाद ये जो कोकोनट है इसे हम खाली कर लिए हैं, मतलब इसमें जो पानी था वो हम निकाल लिए हैं और एक प्लेट में रख लिए हैं। और अब ये जो पनीर और ये ग्रेवी हम इस कोकोनट के अंदर भर लेंगे। सारा पनीर अगर नहीं भरे तो कोई दिक्कत नहीं है, आप बाद में एक टिफिन बॉक्स के अंदर ये पनीर और मसाला भर के उस पर स्टीम करके भी इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो चलिए, कोकोनट ना हो तो भी कोई झंझट नहीं, इस तरह से टिफिन बॉक्स के अंदर इसे आप बना सकते हैं। तो इसमें हम दो हरी मिर्च फिर से ऐड कर दिए हैं। अब इसके जो मुंह है इसे हम आटा लगा के सील कर देंगे ताकि जब इसे पकाएंगे तो अंदर का जो स्टीम है वो बाहर ना आ जाए। तो इस तरह से इसका जो मुंह है वो बंद कर देंगे। तो चलिए प्रेस करके इसे सील कर दिए हैं। अब इसे है पकाने की बारी।
तो इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पे कढ़ाई में पहले से ही दो ग्लास पानी ऐड कर दी हूँ। अब एक कटोरी के ऊपर ये जो कोकोनट है इसे रख के इस तरह से और एक बड़ा सा कढ़ाई इसमें ढक दिए हैं। पंद्रह मिनट लगेगा इसे तैयार होने में। पंद्रह मिनट बाद गैस ऑफ कर दे और इसे थोड़ा सा स्टैंडिंग टाइम में रख दे। तो चलिए हल्का सा ये हमारा ठंडा हो गया है। अब है इसे सर्व करने की बारी। तो चलिए एक प्लेट में हम इसे सर्व कर लेते हैं। फ्रेंड, ये बहुत ही फेमस एक रेसिपी है, आप लोग इसे जरूर एक बार ट्राई करें। बहुत ही टेस्टी लगता है और खाने में तो हेल्दी है ही, तो एक बार इसे ट्राई करना तो बनता ही है। इसके अलावा और भी पनीर का बहुत सारा रेसिपी मैं अपने चैनल में शेयर कर चुकी हूँ, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप लोग इस वीडियो के एंड में उसे चेक कर सकते हैं। और हाँ, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलिएगा। और अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। और हाँ, मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करके जाएं। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you.